नमस्कार मित्रों, welcome back to current affair series of BodhisattvaPCS. Friends, हमने पिछले एपिसोड में जो यह सीरीज शुरू करी थी Current Affairs की 67वीं BPSC के लिए, पूरे एक साल का इंपॉर्टेंट Current Affairs जो है सेक्शन वाइज कवर किया था। आज के एपिसोड में मार्च 2022 के जो भी इंपॉर्टेंट करंट डेवलपमेंट रहे हैं, चाहे वो पॉलिटी से रिलेटेड हो, नेशनली इंपॉर्टेंट न्यूज हो, स्पोर्ट्स से रिलेटेड हो, इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज हो, साइंस एंड टेक हो, इंटरनेशनल रिलेशन हो, इकोनॉमी हो, सबको जो है इस एपिसोड में देखने वाले हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट सेक्शन है ये, तो आप इसे शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना। चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन जरूर दबा दीजिए ताकि कोई भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। फ्रेंड्स, यदि प्रीवियसली अपलोडेड एपिसोड को देखना चाहते हैं तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है उसका लिंक दिया हुआ है, उसे आप फॉलो कर सकते हैं। और इसका pdf खरीदना चाहते हैं तो नीचे दिए गए जो भी प्रोसीजर्स हैं उसको फॉलो करके इसका pdf खरीद के पूरा फ़ायदा उठा सकते हो। चलिए शुरू करते हैं। पहले हम नेशनल न्यूज को देख लेते हैं कि नेशनल न्यूज में क्या क्या जो है मार्च 2022 में घटित हुआ। पहली हम एक बात करते हैं सिम्बा टेक्नोलॉजी की, काफ़ी न्यूज में रही है यह पूरे मार्च भर। एशियाई शेरों की पहचान के लिए गुजरात वन विभाग के द्वारा एआई आधारित, एआई बोले तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट पर आधारित फोटो पहचान सॉफ्टवेयर है। जैसा कि मैंने पहले डिसाइड किया था कि कभी भी हम जो Current Affairs पढ़ेंगे उससे रिलेटेड और रिलेवेंट जो भी स्टैटिक टॉपिक होगा उसको भी साथ में देखते चलेंगे। तो ये हमने पढ़ लिया कि सिम्बा टेक्नोलॉजी क्या है। अब देखिए एशियाई शेर के बारे में देख लेते हैं जो केवल इंडिया में पाया जाता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है यह क्वेश्चन जो है यहाँ से इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी वाले सेक्शन में कई बार पूछा जा चुका है, तो आपको पता होना चाहिए एशियाई शेर केवल भारत के गुजरात में पांच संरक्षित क्षेत्र में पाए जाते हैं। वह संरक्षित क्षेत्र कौन कौन से हैं? एक है गिर राष्ट्रीय उद्यान, गिर अभ्यारण्य, पनिया अभ्यारण्य, मिटियाला अभ्यारण्य और गिरनार अभ्यारण्य। इन पांचों जो है संरक्षित क्षेत्रों में जो है एशियाई शेर पाए जाते हैं। एशियाई शेर पूरे एशिया में कहीं नहीं पाए जाते हैं सिवाय भारत के, ठीक है। मादा शेर की कभी कभी बायोलॉजी के सेक्शन में पूछ देता है कि इस जानवर का या इस उसका जो है गर्भधारण अवधि क्या होता है, तो आपको पता होना चाहिए मादा शेर की जो गर्भधारण अवधि है वह 100 से 119 दिन की होती है। तो हमने देखा कि सिम्बा टेक्नोलॉजी क्या है और एशियाई शेर के बारे में हमने जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स था उसके बारे में जाना। अगला हमारा टॉपिक है राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग एनसीपीसीआर। आपको पता होना चाहिए कि महिला और बाल विकास मंत्रालय ने एनसीपीसीआर के नए आदर्श वाक्य भविष्यो रक्षति रक्षितः का शुभारंभ किया। तो यहाँ से क्वेश्चन इस तरीके से अराइज हो सकता है कि हाल ही में राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग का जो नया आदर्श वाक्य जारी हुआ है वह आदर्श वाक्य क्या है, तो भविष्यो रक्षति रक्षतः, ठीक है, या तो भविष्य की रक्षा करें तो ही हमारी रक्षा जो है हो सकती है।
नया वाक्य जो है बच्चों की रक्षा के लिए प्रेरित करता है। आपको पता होगा कि हमें हमें हमेशा हमने सुनते आए बचपन से, हम कहते हैं कि बच्चे ही देश का भविष्य होते हैं। तो बच्चों को हम प्रोटेक्ट नहीं करेंगे, उनका इन्हांसमेंट, उनका पर्सनालिटी डेवलपमेंट नहीं करेंगे, उनको जो है किसी भी तरीके से यदि वो पहुंचता है, उनकी पर्सनालिटी में डिग्रेडेशन होता है, तो हमारा देश भी कहीं ना कहीं पिछड़ जाता है। तो बच्चों की रक्षा करना जो है हमारा प्राइमरी गोल होना चाहिए। तो यही जो है नया वाक्य क्या कहता है कि बच्चों की रक्षा करने के लिए सरकार और व्यक्ति को जो है प्रेरित करता है। एनसी पीसीआर की बात करें तो वस्तुतः बाल अधिकार संरक्षण आयोग अधिनियम 2005 के तहत जो है गठित एक सांविधिक निकाय है। तो कभी भी कोई आप जो है एडमिनिस्ट्रेटिव निकाय के बारे में पढ़ो, यूनिट की बारे में पढ़ो, तो उसको पता होना चाहिए संवैधानिक है, सांविधिक है, क्या है या गैर संवैधानिक है। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। क्वेश्चन जो है यहीं से पूछता है कभी कभी पॉलिटी वाले सेक्शन में, और आप जो है कंफ्यूज हो जाते हो। यह पॉक्सो अधिनियम के कार्यान्वयन की निगरानी करता है, ठीक है। पॉक्सो अधिनियम भी चाइल्ड को जो है सेक्सुअल हैरेसमेंट वगैरह से जो है बच्चों को जो है बचाता है, ठीक है। तो हमने देख लिया राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग का जो है नया आदर्श वाक्य और उससे रिलेटेड कुछ रिलेवेंट स्टडी टर्म्स। अब कोणार्क मंदिर की बात करें, काफ़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुआ है ओडिशा सरकार के द्वारा जो है कोणार्क मंदिर और कोणार्क शहर को जो है 100% सौर शहर बनाने की योजना पर जो है कार्य किया जा रहा है, ठीक है। अब चूंकि यह इसलिए न्यूज में है क्योंकि इसको 100% सोलर सिटी बनाने की बात करी जा रही है। अब कोणार्क मंदिर चूंकि स्टैटिक टर्म है, यहाँ से कई बार जो है क्वेश्चन प्रीवियसली पूछा जा चुका है, तो हमें इसके बारे में जानना जरूरी है। यह सूर्य देव को जो है समर्पित मंदिर है, आपको पता होगा। इसका निर्माण जो है पूर्वी गंग वंश के राजा नरसिंह देव प्रथम द्वारा 1238 से 1250 ईस्वी के मध्य जो है कराया गया था। कई बार प्रीवियसली क्वेश्चन पूछा जा चुका है, हर एक स्टेट पीसीएस की बात करें, आईएएस की बात करें, क्वेश्चन जो है किसने करवाया था कोणार्क मंदिर का निर्माण जो है पूछा जा चुका है कई बार और पूछे जाने की संभावना है। यह कलिंग स्थापत्य शैली में बना हुआ मंदिर है जो कि नागर मंदिर वास्तुकला की एक उपशैली है। अगर आपको यहाँ से क्वेश्चन पूछे कि कोणार्क मंदिर बना हुआ है तो आप कंफ्यूज मत होना, कलिंग स्थापत्य शैली दिया हुआ तो भी सही होगा या नागर मंदिर वास्तुकला दिया हुआ तो भी सही होगा, क्योंकि कलिंग स्थापत्य शैली जो है वह नागर मंदिर वास्तुकला की एक उपशैली है, ठीक है। अब संविधान का अनुच्छेद 80 के बारे में बात करते हैं। देखो चंडीगढ़ को लेके जो है हाल ही में रार मचा हुआ है हरियाणा और पंजाब गवर्नमेंट के बीच।
तो चंडीगढ़ जो भी एडमिनिस्ट्रेटिव काउंसिल है उनका कहना है कि हमारे यहाँ से भी लोग जाएं राज्यसभा में, लोकसभा में। तो उन्होंने जो है इसके लिए अनुमोदन दिया है, एक प्रस्ताव पारित किया है। तो अनुच्छेद 80 के तहत ये सब किया है उन्होंने। तो अनुच्छेद 80 जो है स्टैटिकली इंपॉर्टेंट हो जाता है, आपको ये जानना चाहिए। काउंसिल ऑफ स्टेट की संरचना से यह संबंधित है। कौन सा? अनुच्छेद 80। चंडीगढ़ के द्वारा जो है प्रस्ताव पारित ताकि राज्यसभा में अपना एक प्रतिनिधि भेज सके, ठीक है। अगला है स्वच्छ सर्वेक्षण 2022। हमने प्रीवियसली स्वच्छ सर्वेक्षण स्वच्छ सर्वेक्षण का रिपोर्ट पढ़ चुका है। स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 का जो है इसको लेके कार्यान्वयन शुरू किया जा चुका है। आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय द्वारा इस सर्वेक्षण हेतु फील्ड असेसमेंट जो है शुरू किया जा चुका है। आपको पता होना चाहिए कि विश्व का सबसे बड़ा शहरी स्वच्छता और सफाई सर्वेक्षण अभियान है यह, ठीक है। अब आते हैं स्त्री मनोरक्षा परियोजना पर। बाल एवं महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के द्वारा राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य स्वास्थ्य और तंत्रिका विज्ञान संस्था के सहयोग से जो है स्त्री मनोरक्षा परियोजना शुरू किया गया है। किसके द्वारा? एक इसमें इंक्लूड है, दो संस्था इंक्लूड हैं। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने शुरू किया है। किससे हेल्प लिया है? राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य एवं तंत्रिका विज्ञान संस्था। ये दोनों का एकुमुलेटिव इफेक्ट, ये एकुमुलेटिव ये जो प्रयास है स्त्री मनोरक्षा परियोजना के रूप में परिलक्षित होता है। इसका उद्देश्य क्या है, क्यों शुरू किया गया है, आपको पता होना चाहिए। पूरे भारत में इसके द्वारा जो है 6000 वन स्टॉप सेंटर कार्यकर्ताओं को जो है मानसिक स्वास्थ्य प्रशिक्षण प्रदान किया जाएगा और ये जो है आगे जाके महिलाओं से संबंधित ये कार्य करेंगे। अब बात आती है कवच तकनीक की, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। खुद रेलवे मंत्री ने जो है इस तकनीकी का जो है परीक्षण किया था, इसका जायजा लिया था कि ये किस तरीके से काम करती है। रेल मंत्री द्वारा जो है गुल्लागुड़ा और चिट्टगिड़ा रेलवे स्टेशनों के बीच जो है इस तकनीक की कार्यप्रणाली के ट्रायल का जो है निरीक्षण किया गया। गुल्लागुड़ा जो रेलवे स्टेशन है ये तेलंगाना में है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। कवच जो है स्वदेश विकसित ट्रेन टक्कर रोधी प्रणाली है। तो कोई आपसे पूछे कि कवच क्या है, तो ट्रेन टक्कर रोधी प्रणाली है, ठीक है। यह अल्ट्रा हाई रेडियो फ्रीक्वेंसी का उपयोग करती है और बताती है कि सामने से ट्रेन जो है इतनी स्पीड से आती है तो ऑटोमेटिक ट्रेन की स्पीड जो है कम हो जाती है और सामने वाला दोनों एक दूसरे को सिग्नल भेज देते हैं, ठीक है। अब इसमें एक एक वन लाइनर है जिसको मैंने नोट के फॉर्म में डाल दिया है। खेरसान शहर, आप जो है इसको जो है यूक्रेन से संबंधित, यूक्रेन का हालांकि हम पूरे एक साल के इंपॉर्टेंट प्लेसेस जो रहे हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट जो न्यूज़ में बने हुए हैं पूरे साल, उसका एक एपिसोड लाएंगे बूस्टर सीरीज के अंतर्गत। जनरली BPSC क्वेश्चन पूछता है इससे रिलेटेड तो लाएंगे हम, उसका चिंता मत करना। लेकिन खरेशान शहर जो है आप देख लेना यूक्रेन का है या नीपर नदी के किनारे जो है बसा हुआ है। इस पर रूसी सेना का आक्रमण करके रूसी सेना ने इस पर कब्जा कर लिया, तो ये न्यूज में बना हुआ है, ठीक है।
शिरु शिरुई लिली महोत्सव, ये क्या है? मणिपुर के पर्यटन विभाग द्वारा वार्षिक रूप से आयोजित एक पांच दिवसीय राजकीय महोत्सव है। तो सिरु शिरुई लिली महोत्सव जो है किसके द्वारा मनाया जाता है? मणिपुर पर्यटन विभाग के द्वारा। अगला वन वन लाइनर है कि भारत के निर्वाचन आयोग ने इंटरनेशनल इलेक्शन विजिटर्स प्रोग्राम 2022 की मेजबानी की, तो इस चीज को आप ध्यान में रखना। डोनेट अ पेंशन योजना हमारा अगला इंपॉर्टेंट टॉपिक है। श्रम और रोजगार मंत्रालय द्वारा इसे शुरू किया गया है। इसके तहत कोई भी नागरिक जो रिटायर कर चुका है, प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना के तहत जो भी असंगठित श्रमिक की ओर से प्रीमियम राशि का भुगतान जो है होता है वह खुद कर सकता है। मान लीजिए कि ए ये राम जो है एक सरकारी एम्प्लॉई है, ऑलरेडी जो है वो रिटायर्ड कर चुका है, उसका पचास साठ हज़ार पेंशन आ रहा है, तो वो चाहे तो ये प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना के तहत किसी भी श्रमिक का एक प्रीमियम ये दे सकता है। राष्ट्रीय युवा संसद काफ़ी इंपॉर्टेंट <clears throat> है, यह ध्यान में रखिएगा। राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव 2022 का आयोजन संपन्न हुआ। आयोजन संसदीय कार्य मंत्रालय के द्वारा जो है यह किया जाता है। अगला जो हमारा टॉपिक है यह है जेनो ट्रांसप्लांटेशन। यह एक ऐसी, आपने देखा होगा कि एक दो महीना पहले जो है एक आदमी का हार्ट जो है वो ख़राब हो गया था, तो उसके जगह पर जो है सुअर का हार्ट लगाया गया था। तो ऐसे ही जब जानवरों का कोई भी अंग किसी मनुष्य में लगाया जाता है तो इसको बोलते हैं जेनो ट्रांसप्लांटेशन। यह एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें मानव के अलावा किसी जीवित पशु कोशिकाओं, ऊतकों या अंगों को जो है प्राप्तकर्ता मानव के शरीर में जो है प्रत्यारोपित कराया जाता है। और जिस व्यक्ति में जो है यह हार्ट लगाया गया था वो दो महीना बाद अंततोगत्वा मर गया, ठीक है। अगला जो हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है वह है बिहार भूमि दाखिल खारिज संशोधन विधेयक 2021। बिहार अपने यहाँ के गांवों के लिए एक परिवर्तनशील नक्शे की अवधारणा प्रस्तुत करने वाला जो है देश का प्रथम राज्य बन गया है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान में रखिएगा। ये Current affairs की न्यूज़ है, प्लस बिहार स्पेसिफिक होना जो है इसे और इंपॉर्टेंट बना देता है, ठीक है। कुछ वन लाइनर्स इसमें देख लेते हैं। नेशनल वाले सेक्शन में केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान अल्सो नोन एज भरतपुर पक्षी अभ्यारण्य काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसका लोकेशन, इसका साइट जो है पूरा तरीके से आप देख लेना। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने राष्ट्रीय एड्स और एसटीडी नियंत्रण कार्यक्रम को वर्ष 2026 तक बढ़ाने की मंजूरी दे दी है। एक्वा मैप, ठीक है, कोई पूछे कि एक्वा मैप क्या है तो आपको पता होना चाहिए। एक यह जो है एक नया जल प्रबंधन और नीति संबंधी मैप है। काला नमक एक चावल है, मुख्यतः यूपी के तराई क्षेत्र में पाया जाता है।
देखिए यह जो है काला नमक अपने नाम से ही अपने गुण को प्रदर्शित करता है। थोड़ा सा इसका स्वाद जो है नमकीन होता है, तो इसीलिए इसे काला नमक बोला जाता है और इसे जो है बुद्ध के महाप्रसाद के रूप में भी जाना जाता है। ठीक है, पहली बार भारतीय संविधान का जो है संथाली लिपि ओल चिकी में, संथाली लिपि ओल चिकी क्या है? संथाली लिपि है और भारतीय संविधान का इस लिपि में जो है अनुवाद किया गया है फर्स्ट टाइम। लामित्य 2022 इंडियन आर्मी और सेशल्स डिफेंस फोर्सेज के बीच जो है एक संयुक्त अभ्यास है, संयुक्त सैन्य अभ्यास। तो लामित्य 2022 क्या है? इंडियन आर्मी और सेशल्स डिफेंस फोर्सेज के बीच जो है एक संयुक्त सैन्य अभ्यास है, ये आपको पता होना चाहिए। डस्टलिक सैन्य अभ्यास भारत और उज्बेकिस्तान के बीच जो है यह एक सैन्य अभ्यास है। तो ये था हमारा नेशनली इंपॉर्टेंट न्यूज। अब आ जाते हैं पर्सन्स पे। मोरारजी देसाई भारत के पहले गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री थे। इन्होंने 1930 के सविनय अवज्ञा आंदोलन में भाग लिया था। इनको जो है भारत के मात्र इकलौते ऐसे व्यक्ति हैं जिनको पाकिस्तान और इंडिया का जो भी नागरिक सिविलियन सर्वोच्च अवार्ड होता है, पाकिस्तान का जिसे निशान पाकिस्तान बोलते हैं, और भारत के द्वारा भारत रत्न, दोनों देशों के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार से सम्मानित एकमात्र जो है यह भारतीय हैं। समर्थ रामदास, जन्म जो है 1608 ईस्वी महाराष्ट्र में हुआ था। शिवाजी के साथ निकटता, बहुत ही निकटतम संबंध था इनका। अद्वैतवाद के समर्थक थे एवं भक्त थे। बोल्ट्जमैन मेडल भारतीय विज्ञान की शिक्षा और अनुसंधान संस्था के भौतिक विज्ञानी दीपक धर को इसे प्राप्त हुआ, मतलब दीपक धर ने इसे प्राप्त किया है और ये पहले भारतीय बने हैं जिनको बोल्ट्जमैन मेडल जो है दिया गया है। मीना स्वामीनाथन, हाल ही में इस शिक्षाविद का निधन हो गया और यह कृषि वैज्ञानी एम एस स्वामीनाथन की जो है पत्नी है, पत्नी थी। ठीक है, तो मीना स्वामीनाथन के बारे में आपने जान लिया। अब आते हैं इकोनॉमिक सेक्शन में। इकोनॉमिक सेक्शन में देखिए पहली जो हमारी पहला जो हमारा टॉपिक है वह है बैंक रन। देखिए अभी आप देख रहे होंगे कि रशिया और यूक्रेन के बीच वॉर चल रहा है, तो रशिया पे बहुत सारे सैंक्शंस लगाए जा रहे हैं यूरोपियन कंट्री और यूएसए के द्वारा और अन्य देशों के द्वारा। तो वहाँ पे हुआ क्या है कि लोगों के बीच, मेरे तरफ देखिए, लोगों के बीच जो है क्योश उत्पन्न हो गया है, मतलब लोगों को चिंता हो रही है कि कहीं कुछ हो आवाज आए तो यदि हमारे बैंक में पैसा है तो वो ख़त्म हो जाएगा। तो लोग जो है बैंक की तरफ दौड़ रहे हैं और बैंक से अपना मनी जो है इमरजेंसी काल के लिए विड्रॉ कर रहे हैं और उसे जो है सुरक्षित मुद्रा लाइक मान लीजिए अमेरिकन डॉलर में जो है कन्वर्ट करा रहे हैं। तो इसको बोलते हैं बैंक रन। अर्थात बहुत सारी भीड़ जो है ऑटोमेटिक किसी कारणवश बैंक में जाती है और अपना कैश विड्रॉ कर लेती है, तो उसे बोलते हैं बैंक रन की स्थिति। यह स्थिति तब उत्पन्न होती है जब व्यापक संख्या में जमाकर्ता वित्तीय संस्थान के दिवालिया हो जाने की आशंका से एक साथ बैंकों से अपना पैसा निकालने लगते हैं और किसी सुरक्षित मनी में जो है उसे ट्रांसफर करने लगते हैं। रशिया में यह स्थिति देखने को मिल रही है बैंक रन, ठीक है, रशिया यूक्रेन ये सब जगह।
पीएम गति शक्ति मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी के लिए राष्ट्रीय मास्टर प्लान, गति शक्ति योजना काफी इंपॉर्टेंट है, तो आप इसे ध्यान में रखना। पीएम ने बजट के बाद जो है गति शक्ति के विजन पर आयोजित वेबिनार को संबोधित किया। यह बुनियादी ढांचा कनेक्टिविटी परियोजनाओं को अमल में लाने और समन्वित कार्यान्वयन के लिए निर्मित किया गया जो है एक प्लेटफॉर्म है। कौन सा प्लेटफॉर्म? डिजिटल टाइप का प्लेटफॉर्म है यह, ठीक है। इसके तहत रेलवे और सड़क मार्ग सहित 16 मंत्रालय को साथ में लाया जाएगा। तो मान लीजिए कभी फैक्चुअल इसे ज़्यादा करना चाहे BPSC तो पूछ सकता है कि प्रधानमंत्री गति शक्ति योजना के तहत कितने मंत्रालयों को जो है अंडर द अम्ब्रेला लाया जा रहा है, तो 16 मंत्रालयों को। इसके तहत भारत माला, सागर माला, अंतर्देशीय जलमार्ग, ड्राई पोर्ट, स्थलीय बंदरगाह, उड़ान आदि जैसी विभिन्न मंत्रालयों और राज्य सरकारों की बुनियादी ढांचा योजनाएं जो हैं शामिल हैं। यह जो है छह स्तंभों पर आधारित है: व्यापकता, प्राथमिकता, अनुकूलता, समन्वय, विश्लेषणात्मक और गतिशीलता, ठीक है। अगला जो हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है वह मेडागास्कर है। यहाँ जो है एक महीने के भीतर ही चौथे उष्णकटिबंधीय चक्रवात इमनाती का जो है सामना कर रहा है मेडागास्कर। तो आपको यहाँ पे मेडागास्कर का लोकेशन पता करना है और उष्णकटिबंधीय चक्रवात के क्या-क्या फीचर्स होते हैं ये आपको पता होना चाहिए। अगला जो हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है वह है प्रोजेक्ट आर्या। आईसीएआर के द्वारा जो है इसे शुरू किया गया है। ICAR stand for Indian Council of Agriculture Research. देश के कृषि विकास में ग्रामीण युवाओं के महत्व को मान्यता देना जो है इसका लक्ष्य है, ठीक है। अब जो एक वन लाइनर टॉपिक है करंट में बना हुआ है, कश्मीर घाटी एवं करेवा मिट्टी। तो करेवा मिट्टी ट्रेडिशनल टॉपिक है, स्टैटिक टॉपिक है, आपको पता होना चाहिए। देखिए कश्मीर घाटी में बहुत सारे रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट चल रहे हैं, तो उसके वजह से ये जो करेवा मिट्टी है ना, वहाँ पे खुदाई उदाई हो रही है, डेवलपमेंट हो रहा है, तो इनका विनाश हो रहा है। तो करेवा मिट्टी इंपॉर्टेंट है, आप ज्योग्राफी वाले सेक्शन से इसे पढ़ लेना। जाफरी जिसे ट्रेलिस प्रणाली बोलते हैं, न्यूज में बना हुआ है। इस प्रणाली का उपयोग कृषि में बेल वाली फसलों को सहारा देकर उनके फसलों को जमीन से दूर रखने के लिए जो है यह किया जाता है जाफरी ट्रे या ट्रेलिस प्रणाली के अंतर्गत। वन लाइनर है, आरबीआई ने 5 अरब डॉलर रुपये की स्वैप नीलामी आयोजित की है, पता होना चाहिए। उद्यम पूंजीपति अर्थात वेंचर कैपिटलिस्ट, वेंचर कैपिटलिस्ट उन्हें कहते हैं कि मान लीजिए आपके पास बहुत ढेर सारा पैसा है और कोई नया व्यक्ति जो है, आपका मित्र, आपका मामा, चाचा, कोई भी कोई बिजनेस शुरू कर रहा है, काफ़ी रिस्की बिजनेस है, आपको पता नहीं है इसका फ्यूचर क्या होगा, फिर भी जो है आप उस बिजनेस में अपना पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो, तो आपको बोला जाएगा उद्यम पूंजीपति अर्थात वेंचर कैपिटलिस्ट, ठीक है। यह एक तरीके का जोखिम भरा निवेश होता है।
अगला टॉपिक है ग्रामीण स्वरोजगार प्रशिक्षण संस्थान। ग्रामीण विकास मंत्रालय की एक पहल है और इसका उद्देश्य क्या है? उद्यमिता विकास की दिशा में सक्षम ग्रामीण युवाओं के प्रशिक्षण और कौशल अपग्रेडेशन के लिए देश के प्रत्येक जिले में एक समर्पित बुनियादी ढांचा जो है निर्मित करना। वन लाइनर में फिर आते हैं ग्यारहवें आवधिक श्रम बल सर्वेक्षण की तिमाही बुलेटिन जो अप्रैल और जून 2021 का आया है। इसके अनुसार शहरी क्षेत्रों में 15 वर्ष और उससे अधिक आयु के व्यक्तियों के लिए बेरोजगारी दर जो है अप्रैल जून 2021 में घटकर 12.6% हो गई है। यदि इसको पिछले वर्ष की तुलना में देखा जाए तो यह 20.8% थी पिछले वर्ष, ठीक है। मौलिंग राष्ट्रीय उद्यान जो है अरुणाचल प्रदेश में है, इसे ध्यान में रखिएगा। अब आ जाते हैं इंटरनेशनली इंपॉर्टेंट न्यूज पे। हमारा पहला जो टॉपिक है वह IAEA है, अर्थात अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी। देखिए यूक्रेन और रशियन वार जो चल रहा है इसमें अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट भूमिका निभा रही है। दोनों को शांत, रशिया को शांत करने की कोशिश किया जा रहा है या जो विश्व के अन्य दिग्गज देश हैं उनको साथ मिलके कि रशिया ऐसा कुछ ना करे, कहीं परमाणु हथियार वगैरह यूक्रेन पे ना गिरा दे, तो इन सारी संभावनाएं से बचने के लिए जो है ये अपना रोल निभा रहा है। IAEA के द्वारा जो है यूक्रेन की स्थिति पर चर्चा के लिए आपातकालीन बैठक की गई थी। इसकी स्थापना की बात करें तो उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ था। भारत इसका जो है संस्थापक सदस्य है। द्विपक्षीय स्वैप व्यवस्था अर्थात बाईलेटरल स्वैप एग्रीमेंट BSA, Bharat और जापान ने अपनी BSA को जो है नवीनीकृत किया है और इसे बढ़ाकर 75 बिलियन डॉलर की सीमा तक पहुंचा दिया है। इस पर वर्ष 2030 में जो है हस्ताक्षर किए गए थे। BSA एक दो, दो तरफा व्यवस्था है। इसके तहत दोनों पक्ष डॉलर के बदले अपनी स्थानीय मुद्राओं को अदला बदली कर सकते हैं। मान लीजिए कि इंडियन इंडिया जो है जापान को रुपी देता है और रुपी के बदले उसे डॉलर प्राप्त कर सकता है। मारिया काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यूक्रेन पर हमले के दौरान रूसी सैनिकों द्वारा जो है एंटो नो AN 225 या मारिया को जो है नष्ट कर दिया गया था। मारिया क्या था? यह विश्व का सबसे बड़ा जो है मालवाहक विमान है। रूस पर क्लस्टर बम और थर्मोबेरिक हथियारों के उपयोग का आरोप लगा है यूक्रेन वार के समय। क्लस्टर हथियार क्या होता है? एक तरीके का गैर सटीक हथियार है। किसी बड़े क्षेत्र में ताबड़तोड़ तरीके से जो है आबादी को घायल करना या मारना जो है या बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर होता है उसको नष्ट किया जाता है इन हथियारों के द्वारा। क्लस्टर हथियारों पर अभी समय की पुष्टि में जो है रूस, यूक्रेन और भारत ने जो है हस्ताक्षर नहीं किए हैं, इस चीज़ को ध्यान में रखना। अगला जो हमारा टॉपिक है वह है थर्मोबेरिक हथियार। ये हथियार बड़े और उच्च तापमान वाले विस्फोट के लिए वायुमंडल में मौजूद O2 का जो है उपयोग करते हैं। मतलब यदि इसको गिरा दिया जाए तो वो अब मतलब इसको विस्फोट होने में या इसका जो भी उपयोग है, जो भी इसका फंक्शन है, वह क्या करता है, वायुमंडल से टोटल ऑक्सीजन जो है ग्रहण कर लेता है। तो लोगों को ऑक्सीजन ही नहीं मिलेगा, मिल, मिलता है तो लोग क्या कर, करते हैं, मर जाते हैं। या पारंपरिक बम की तुलना में बहुत अधिक तबाही मचाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय कानूनों में इस बम का उपयोग जो है प्रतिबंधित है।
हमारा अगला टॉपिक है माल्डोवा। माल्डोवा इसलिए इंपॉर्टेंट है कि देखिए फिर से वहीं आ जाती है भारत, रशिया और यूक्रेन वार। इसमें जो है बहुत सारे भारतीय नागरिक फंस गए थे, स्टूडेंट्स फंस गए थे जो वहाँ पे एमबीबीएस करने, डॉक्टर की पढ़ाई करने गए थे। तो भारत द्वारा यूक्रेन में फंसे अपने नागरिकों को माल्डोवा के रास्ते सुरक्षित रूप से निकाला गया। तो माल्डोवा का लोकेशन हमें जानना बहुत ज़रूरी है। देखिए ये हो गया यूक्रेन और ये हो गया आपका रोमानिया। तो जो भी यहाँ पे यूक्रेन में फंसे भारतीय थे ना, ये माल्डोवा आते थे और यहीं से जो है एयरलिफ्ट कराया जाता था उनको। तो यह स्थल रुद्ध पूर्व यूरोपीय देश है, यूक्रेन और पश्चिम में रोमानिया से घिरा हुआ है, आपने देख लिया। सबसे बड़ा शहर और राजधानी है जो है इसका चीसीनाउ है, जिसे किशीनेव भी बोलते हैं, ठीक है, किशीनेव भी बोलते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, अगला जो हमारा टॉपिक है वह Kaladan multi modal transit transport project है। आपको पता होना चाहिए पूर्वोत्तर भारत को म्यांमार के रखाइन प्रांत के सितवे बंदरगाह से होते हुए कोलकाता से यह जो है आ, रूट इसे जोड़ेगा। बुडापेस्ट मेमोरेंडम रूस, यूएसए, यूके और यूक्रेन के द्वारा आपसी संवाद के बाद वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में इस मेमोरेंडम पर जो है हस्ताक्षर किया गया था। क्वाड की बात करें तो पीएम मोदी ने क्वाड नेताओं के एक वर्चुअल शिखर सम्मेलन में भाग लिया। इस सम्मेलन में हिंद प्रशांत क्षेत्र में मानवीय सहायता के लिए एक नए तंत्र की घोषणा की बात की गई। सिंधु जल संधि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हाल ही में अस्थायी सिंधु आयोग की 117वीं बैठक का जो है आयोजन हुआ। तो आपसे कोई पूछे कि सिंधु आयोग की किस बैठक, कौन सी बैठक का आयोजन हुआ, तो आपको पता होना चाहिए 117वीं। भारत पाकिस्तान ने इस संधि पर जो है हस्ताक्षर वर्ष 1960 में किए थे और विश्व बैंक भी इस संधि में जो है एक हस्ताक्षर करता है। यदि बात करें तो इस एग्रीमेंट के तहत जो ये पंच नदियां होती हैं, आप इसको ध्यान में रखना, सतलुज, ब्यास, रावी, चेनाब, झेलम और सिंधु। तो ये जो है मैंने यहाँ पे मैप खींचा हुआ है, ये जो पूर्वी नदियां हैं रावी, ब्यास, सतलुज, इसका पानी जो है इंडिया उपयोग करता है और चेनाब, झेलम और सिंधु का पानी जो है पाकिस्तान यूज करता है, ध्यान में रखना। जेपोरिजिया परमाणु संयंत्र यूरोप का यूरोप का सबसे बड़ा परमाणु संयंत्र है, यूक्रेन में है। रूसी सेना के द्वारा जो है इस पे कब्जा कर लिया गया है। यह दक्षिणी यूक्रेन के नीपर नदी के किनारे जो है स्थित है। वित्तीय कार्रवाई कार्यबल एफ ए टी एफ इंपॉर्टेंट है। पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में जो है इसे बरकरार रखा गया है। इसे 2018 में जो है शामिल किया था। इसके अलावा जो है संयुक्त अरब अमीरात को भी ग्रे लिस्ट में शामिल किया गया है। एफ ए टी एफ की फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की बात करें तो इसकी स्थापना 1989 में की गई थी, माय डियर फ्रेंड. अगला जो हमारा टॉपिक है वह है कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव की एनएसए की राष्ट्रीय स्तर की जो पांचवी बैठक है वह आयोजित की गई। इसके संस्थापक सदस्य हैं मालदीव, भारत और श्रीलंका। मॉरिशस को नवीनतम सदस्यता मिली है। इसका उद्देश्य क्या है? समुद्री रक्षा और सुरक्षा। इस्लामिक सहयोग संगठन 2022 इसका आयोजन इस्लामाबाद में हुआ। यूएन के बाद दूसरा सबसे बड़ा अंतर सरकारी अर्थात इंटर गवर्नमेंटल जो है ऑर्गेनाइजेशन है।
ग्रीन ट्रायंगल की बात करें तो आज़ादी का अमृत महोत्सव के रूप में मेडागास्कर की राजधानी एंटानानारिवो में जो है महात्मा गांधी के नाम पर एक ग्रीन ट्रायंगल का अनावरण किया गया है और यह जो है इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन से रिलेटेड है। वन लाइनर की बात करें तो चौदहवां भारत जापान वार्षिक शिखर सम्मेलन नई दिल्ली में संपन्न हुआ, पूछ सकता है। संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क में वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2022 जारी किया है, किसके द्वारा? संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क। फिनलैंड लगातार पांचवें वर्ष टॉप सूची में बना हुआ है, भारत वहीं 136वें स्थान पे है। कुछ वन लाइनर इंपॉर्टेंट है, देख लो। काला सागर का आप लोकेशन याद कर लेना, ब्लैक सी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ब्लैक सी के आसपास जो भी कंट्रीज हैं उसमें जो नदियां आती हैं उसके बारे में आप देख लेना। पारे पर मिनीमाता अभी समय के पक्षकारों का जो है चौथा सम्मेलन कोप फोर इंडोनेशिया के बाली में आयोजित किया गया। भारत और ओमान के विदेश मंत्रियों के बीच जो है निवेश पर द्विपक्षीय प्रोटोकॉल और दोहरे कराधान से बचने के लिए बैठक आयोजित हुई। भारत ने 400 अरब के वस्तु निर्यात की महत्वाकांक्षी लक्ष्य को प्राप्त किया है। हाल ही में भारत 1 दिसंबर 2022 से 30 नवंबर 2023 तक अध्यक्ष के रूप में जी ट्वेंटी का जो है सम्मालन संचालन करेगा। वहीं एबल पुरस्कार 2022 की बात करें तो आपको पता होना चाहिए एबल पुरस्कार जो है गणित के क्षेत्र में दिया जाता है और इसके लिए अमेरिकी गणितज्ञ डेनिस पी सुलिवन को जो है इस बार चुना गया है। विश्व क्षय रोग दिवस 2022 24 मार्च को आयोजित किया जाता है। इस अवसर पर इंडिया टीबी रिपोर्ट 2022 भी जारी किया गया। इस रिपोर्ट का शीर्षक है coming together to end TB altogether. और वर्ष 2021 में जो है टीबी रोगियों की संख्या में पिछले वर्ष की तुलना में 19% की वृद्धि हुई है, ऐसा इस रिपोर्ट में बताया गया है। बंगलुरु में रिजर्व बैंक इनोवेशन हब का उद्घाटन किया गया है। तो लोग पूछेगा, अगर BPSC पूछता है कि रिजर्व बैंक इनोवेशन हब का उद्घाटन कहाँ किया गया है, तो बेंगलुरु में। मनरेगा की बात करें, ये सुधार लीजिएगा कि मनरेगा के उन्नति परियोजना, मनरेगा के तहत उन्नति परियोजना जो है शुरू किया गया है और इस परियोजना का लक्ष्य ये है कि जो भी लाभार्थी हैं मनरेगा के तहत काम करते हैं उनको क्यों ना कुछ कौशल प्रशिक्षण दिया जाए कि वह जो है और अपने रोजगार की संभावना को बढ़ा सके। यूएनईपी के अनुसार, यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के अनुसार मुरादाबाद जो है ध्वनि प्रदूषण के मामले में दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा प्रदूषित शहर है। मर्कोसुर कंट्रीज का एक ये संगठन है, इसमें अर्जेंटीना, ब्राजील, पराग्वे और उरुग्वे शामिल हैं। पीएम गरीब कल्याण अन्न योजना अतिरिक्त छः माह इसकी जो है वृद्धि हो गई है अप्रैल सितंबर 2022 के लिए। अर्थ आवर 26 मार्च 2022 को मनाया गया, थीम शेप आवर फ्यूचर था। परम शक्ति पेटा स्केल सुपर कंप्यूटर है जो आईआईटी खड़गपुर के द्वारा जो है हाल ही में लॉन्च किया गया है। तो ये थे 2022 मार्च के इंपॉर्टेंट Current affairs जो आपके एग्जामिनेशन के लिहाज से इंपॉर्टेंट है। आई होप कि आपको वीडियो कंटेंट अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, अपने अन्य फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना ताकि जो है वो लोग भी इसका लाभ उठा सकें। हम फिर मिलेंगे नए एपिसोड के साथ, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।